गूड इवनिंग स्टुडेंट्स यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेस में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में कार्णवालिस कोड या फिर कार्णवालिस सहिता के बारे में पढ़ाएंगे तो देखें स्टुडेंट्स कार्णवालिस है ये एक ये था कार्णवालिस सहिता ठीक है तो देखेंगा आज हम परसासि के न्याइक पुलिस राजस्वाय इनन सब के समंद में सुधार किये थे और इन्हें कार्यानवित करने के लिए उसने नीयमों की एक सहिता भी तयारे करवाई थी उसेही कार्णवालिस कोड कहा जाता था तो कार्णवाल इसकोड किसे खा जाता था कार्णवाल इसके जो परसासनी कारिये हैं न्याई कारिये हैं पुलिस कारिये हैं राजस्वय संबंदी कारिये हैं इन्हें कारेनमित करने के लिए जो नियम जो नियम बनाए गए थे उनकी मतलब उन नियमों की एक सहिंता बनाई ग जिसे कि नई व्यवस्ता के बारे में पूरी जानकरी सभी को फ्लब्द हो सके कानवालिस कोड की मुखे दो विशेज था थी वो क्या थी निजामत अदालतों में अंग्रेज नया धिसों की न्यूप थी और एक था नया व्यवस्ता को परसासन से अलग करना तो कानवालिस के आने से पहले किया कि जिल्ले में क्लेक्टर राजस्वा परसासन का मुखे दिकारी था तदा जिल्ले का परधा नया धिस भी वही था एक और वह राजस्वा का निर्धारन करता था और उसे वसूल करता था वहीं दूसरी और उसी के राजस्वा निर्धारन वह वसूली के निर्णियों के विरुद नय देश के रूप में मुख्दमों की सुनवाई भी करता था जो एक अनुचित थामलब अनुचित कारिय था और कानवाले स्कोर्ड द्वारा क्या क्या कि जो क्लेक्टर है उसको केवल राजस्वा निर्दारन और उसकी वसूली का कारिय ही सोंपा गया और नियाई कारिये दूसरे दिकारी को सोंप दिये गए अब देखेगा जो कानवाले स्कोर्ड नियम बना दिया गया कि गवाही देने के लिए धरम के आधार पर किसी वेक्ति पर परतिबंदे नहीं लगाया जाएगा कार्यन वाले स्कोर्ड में अंग भंग सुली पर चढ़ना इन सभी एमानुसिक दंड हैं इनको समापतिक कर दिया गया और कठोर कारवास की सज़ा देने की वेवस्ता की गई वकीलों को लाइसेंस देने की वेवस्ता की गई सरकार द्वारा माननेता प्राप्त व्यक्ती ही वकालत का विवसाय कर सकता था वकिलों की फीश भी निश्यत कर दी गई यदि कोई वकिल निर्धार रही थे फीश से अधिक फीश लेता था तो उसे वकालत के लिए आयोगी गोसिती किया जा सकता था कानवालिस कोड में ये भी व्यवस्ता की गई थी कि यदि कमपनी के अधिकारी गैर कानूनी कारिये करें तो उन पर भी मुक्दमा चलाया जा सकता था किन्तु ऐसे मामलों में जाज़ परताल के वल वे ही अंग्रेज जज़ कर सकते थे जो सरकार से परतिक आर्थिक लाभी प्राप्त ने करते हूं तो मतलब जो कानवालिस कोड है एक तरह से देखें तो एक सहिंता थी और एक व्यवस्ता थी जिसमें मतलब सभी के लिए नियम बनाए गए थे ठीक है तो इसी कानवालिस कोड के बारे में हम आपको मतलब इस वीडियो में पढ़ाएंगे देखें लाड कानवालिस ने 1723 में इस वी में नियाई व्यवस्ता में सुधा लाने के उद्यसे नियमों की एक सहिंता तियार करवाई जिसे कानवालिस कोड कहा जाता है तो क्यूसन आता एकजामे कई बार कि जो कानवालिस सहीता है ये कब मतलब तैयार करवाईगी वो 1703 में किस ने करवाई थी कानवालिस ने 1703 में कानवालिस ने अपने नैक सुधरों को अंतिम रूप देते हुए एक सहीता के रूप में परस्तुत किया था कानवालिस के समय ये कोड सर जोर्ज बार्लो जो 1805 से 7 स्वीत में भारत रहा था इसके द्वारा तैयार की गई थी कानवालिस कोड की विशेशता हैं देखेगा कानवालिस के नैक सुधरों सक्ति पर्थकरण के परसित सिदान पर आधरी थे और इस कोड की दो परमुख विशेशता हैं थी फोज़दारी नैलो में भारतिय नैदिशों के स्थान पर यूरोपिय नैदिशों की न्यूपती और न्याए व्यवस्ता को परसासन से अलग करना हम कह सकते हैं कि कानवालिस ने कर तथा न्याए परसासन को पर्थक किया था कानवालिस के पहले जिला कलेक्टरों को न्याए का कारिय भी करना परता था परन्तु कानवालिस कोड के नुशा कलेक्टर को के वर राजस्वसुले का कारिय सोपा गया और न्यायकारिये के लिए परतेक जिले में जिला जज न्यूक्ते किये गए कानवाल इसकोड में कठोर और एमानुसिक दंड को समाप्त कर दिया गया अंग भंग सुली पर चढ़ा कर मारना आदी दंडों को समाप्त कर दिया गया और इसके स्थान पर अपरादियों को कठोर कारावास की सजा देने की विवस्ता की गई वकीलों को लाइसेंस देने की विवस्ता की गई सरकार द्वारा वकीलों के लिए फीश निर्दारित कर दी गई इस नियम का उलंगन करने वालों को अयोग गोसित करने की विवस्था की गई कानवालिस ने नयाले के अधिकारियों के वेतन बढ़ा दिए कमपनी के करमचारियों और अधिकारियों पर अनुचित और गैर कानूनी कारिये करने पर उस्तिमा चलाए जानी की भी विवस्ता की गई कानवालिस कोड उन सभी परसास के सुधारों पर आदारी था जो लाड कानवालिस ने अपने सासनकाल के दोराने किये थे ठीक है बाद में इसी के आदार पर बंगाल और संपूर भारत में सीविल सिवा की स्ताफना सुरू होती है निश्कस रूप में कह सकते हैं कि लाड कानवालिस ने भारत में पर्थम बार कानून की सरोचता के सिधान्त को सबसे पहली बार भारत में किसने इस्ताफित किया वह आपका कानवालिस अब देखेगा कानवालिस कोड के कई दोस्त भी थे तो यह दोश क्या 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 थे इस कोड का सबसे बड़ा दोस यह था कि इसके अंतरकत इस्त इंडिया कंपनी Note की सभी उस स्यवां वह उस पदों से भारतियों को पुन्ते मंचिते कर दिया गया यह सेवाई पून रूप से यूरोपियों के लिए सुरक्षित कर दी गई जाने से भारत जैसे गरीब देश के लिए बहुत खर्चिली साब भी थूई क्योंकि जो भी मतलब परसासनिक जो भी सुविध हैं थी वह भारत में मतलब भारतियों के लिए नहीं थी और ये दि कोई भी भारतिय इसमें उच्शुख होता तो उसके लिए ये खर्चिली भी भूत पड़ती थी यही नहीं भारत जैसे विसार देश के लिए दिकारियों की संख्या भी बहुत ही नियों ने रखी गई थी ठीक ह तो देखेगा इस वीडियो में हमने कानवालिस कोड के बारे में जानकरी प्राप की इसके गुंदोसों के बारे में जानकरी प्राप की तो कई बारे एकजाम में कानवालिस कोड के बारे में पूछ लेते हैं तो कानवाली स्कोड के बारे में जो हमने वीडियो बनाए उसको धान से आप देखें और यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव है हमारे लिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं हमारा वीडियो अंतक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद